इनेलो पार्टी से लोकल उमीदवार एम नगर निगम पूर्व पार्षद सतिंदर सिंग टौनी ने अपना नामनकन पत्र दाखिल किया। उनके साथ इनेलो नेता अभे चोटाला के बेटे अर्जुन चोटाला साथ नामनकन में पहुँचे हुए थे। पुर्व पार्षद एम नालो पार्टी के उमीदवार सतिंदर सिंग टौनी के साथ उनके भाई बाला राम, राजिंदर सिंग पम्मी, अन्या भारी संख्या में लोगों की भीड थी। डिकिन कई ऐसे मुद्धे होते हैं जो लोपल एडिया के होते हैं जो यहां के रिजिडेंट समझ सकते हैं चो यहां के रहना वाला ही उनके कोई सुधार अगर कर सकता है तो करें इसलिए हमारे पार्टी के जितने भी मेन कार्य करता है कालकस सबी ने ठूनी जी का नाम आग पार्टी के अंदर रहे कि पार्टी को कमजोर करने का मुट करे हैं अब बजार में जाओगे तो मंदी ہے ऑब कोलेजों में जाओगे तो रोजगार की और पढ़ाई की बड़ी दिक्कत है नगर निगम पूर पार्शद एम इनलो पार्टी के उमीदवार सतिंदर सिंग टॉनी ने कहा कि आज कल काल का हलके में लोकल का मुद्दा काफी गरम है और मैं लोकल हूँ और लोगों के मुद्दे और समस्तियां को ही मैंने चुनावी एजंडा बनाया है और इनलो पार्टी ने काल का हलके के लिए मुझे चुना है और उन्होंने अबे चुटाला का भी अभार जटाया है पूरा करेंगे जैसे काल का में लोकल का मुद्दे होंगे आपके हॉस्पिटल की किया कोई सभीदा नहीं है पिंजा और गेंदर कोई स्कूल नहीं है मैं तो पार्षद होने के नाते बहुत सारे विकास कारिया थी है और मैं अभी भाई साब का इसके लिए धन्यवाद भी करता हूँ चटाला साब का जो उन्होंने इतना समय हमारे बीच में दिया इनेलो नेताएफ काल का हलके के उमीदवार सतिंदर सिंग टोनी ने आज कल के सबसे बड़े और ज्वलन्त मुद्दे को पकड़ा है लोकल उमीदवार की मांग काफी अर्शे से उठ रही थी और इनेलो पाटी ने उसे चुना है जिसका फैसला उन्होंने जन्ता पर छोड़ दिया है अब क्या काल का हलके के जन्ता उन्हें चुनती है या नहीं यह तो विधान सबा चुनाव के परिनाम तै करेंगे